नमस्कार व्यूअर्स, स्वागत है मेरे चैनल में। आज की वार्ता व्यूअर्स फोकस्ड है वृश्चिक राशि वाले जातकों के लिए मई 2019 ग्रहों के गोचरीय हिसाब से कैसा जाने वाला है। Career, health, peace, progress, marriage, कैसा इन जनरल गोचरीय इम्पैक्ट इस महीने आपके जीवन में रहने वाला है। व्यूअर्स, एक मई से सात मई इस दौरान सूर्य का उच्च राशि में यात्रा होने से वृश्चिक राशि वालों को बहुत ज़्यादा सफलता मिलेगी और सफलता उनके कदम चूमेगी। दो और तीन मई को पैसे का आवक अच्छा बना रहेगा। किसी पार्टी या समारोह में किसी पुराने मित्र से मुलाकात होगी। वहीं यह मुलाकात किसी नए बिजनेस डील में परिवर्तित हो सकती है। विद्यार्थियों के लिए समय बहुत अनुकूल है, कड़ी मेहनत का अच्छे परिणाम प्राप्त होंगे। चार और पाँच मई को प्रतियोगी परीक्षाओं की तैयारी कर रहे स्टूडेंट्स को अधिक मेहनत करने की आवश्यकता रहेगी। इसके अतिरिक्त समय अच्छा निकलेगा। आर्थिक स्थिति में कई उतार चढ़ाव देखने को मिल सकते हैं, लेकिन पैसे की कमी के चलते आपका काम नहीं रुकेगा। वहीं प्रेमी प्रेमिका अपने प्यार के रिश्ते को एक नया आयाम दे सकते हैं। इस समय आपको अपने प्रियतम से मिलने का भरपूर मौका मिलेगा। आपके रिश्ते में एक नई शुरुआत हो सकती है। छः और सात मई को जिन जातकों को सच्चा प्यार की तलाश है, उनकी ये तलाश इस सप्ताह पूरी होने वाली है, जो बाद में शादी में कन्वर्ट होगी और मैरिज का प्रपोजल आपके लिए लेकर आएगा। मोटे तौर पर यह समय करियर, बिजनेसमैन के लिए और शादी के जो रुके हुए काम है के लिए बहुत मांगलिक और शुभ रहने वाला है। आठ मई से पंद्रह मई पारिवारिक जीवन अच्छा बना रहेगा। पूरे सप्ताह परिवार में सामंजस्य की स्थिति बनी रहेगी। नौ दस मई को मंगल राहु की युति होने से अंगारक दोष घटित होने से छोटे मोटे विवाद सामने आ सकते हैं, लेकिन आप अपनी सूझबूझ से उन्हें दूर करने में सफल रहोगे। अपने क्रोध पर नियंत्रण रखें, अन्यथा क्रोध में आकर आप अपना ही नुकसान कर बैठोगे। स्टूडेंट्स को माता-पिता एवं गुरुजनों का सहयोग मिलता रहेगा। उच्च शिक्षा के लिए समय अनुकूल है। बारह तेरह मई को आप द्वारा की गई मेहनत रंग लाएगी। इच्छित कॉलेज में दाखिला मिलेगा। आपको परिस्थिति में जीवन साथी का सहयोग समय समय पर मिलता रहेगा। खुशहाल वैवाहिक जीवन बरकरार रखने के लिए आपको जीवन साथी का पर्याप्त समय देना होगा। आप अपने पत्नी और बच्चों के लिए के लिए साथ किसी धार्मिक यात्रा पर जा सकते हैं। चौदह पंद्रह मई को छोटे बच्चों को मौसमी बीमारियां से परेशानियां हो सकती है। साथ ही स्वास्थ्य के प्रति लापरवाही ना बरतें। अपनी इम्यूनिटी क्षमता को बढ़ाने के लिए मॉर्निंग वॉक करें, योगा प्राणायाम करें, लाभ मिलेगा।
16 मई से 23 मई, इस सप्ताह सेवंथ हाउस में सूर्य बुध की युति से निर्मित बुध आदित्य राजयोग होने वाला है, जो आपके जीवन में एक नया उमंग, नया उत्साह और भाग्योदय कराएगा। 17-18 मई को मित्र के सहयोग से जीवन में नई खुशियाँ आएगी। व्यापार में कामयाबी और तरक्की मिलेगा। रुके हुए आधे अधूरे कार्य पूरे होते दिखाई देंगे। नौकरी में प्रमोशन अथवा इच्छित स्थान पर स्थानांतरण संभावना है। प्रोफेशन लाइफ में परिवर्तन दिखाई देगा। किसी भी कार्य के प्रति जल्दीबाजी ना करें, अन्यथा परेशानी में पड़ सकते हैं। 19-20 मई को आपकी वाणी में कंट्रोल लॉस्ट होने के कारण लड़ाई झगड़े हो सकते हैं। कार्यस्थल पर सतर्क रहें, आपके खिलाफ साजिश षड्यंत्र रचा जा सकता है। जरा सी चूक आपको भारी नुकसान पहुँचा सकती है। शेयर बाजार अथवा सट्टे बाजार से दूर रहने की सलाह दूँगा। विवाह योग्य युवक युवतियों को विवाह के प्रस्ताव प्राप्त होंगे और कुंडली मिल जाने से परिवार में खुशी एवं हर्षोल्लास की स्थिति बनी रहेगी। 22-23 मई को अभिनेता एवं अभिनेत्रियों की हाल में रिलीज फिल्म बॉक्स ऑफिस में धमाल मचाएगी। राजनीति से जुड़े जातकों के लिए समय बहुत परिवर्तन और अच्छा रहेगा। 24 मई से 31 मई, इस सप्ताह कड़ी मेहनत निश्चित तौर पर आपको सुखद परिणाम देगी। बिजनेस में बेहतरीन मैनेजमेंट की आवश्यकता है। 25 और 26 मई को आय के भाव के स्वामी बुध की सेवंथ हाउस में यात्रा होने से बुध ग्रह से संबंधित आप अपने बिजनेस का विस्तार कर सकते हैं, लेकिन किसी भी दस्तावेज पर हस्ताक्षर करने से पहले उसका पूर्णतः जाँच अवश्य करें। आपकी सभी ख्वाहिश पूरी होगी और रुके हुए काम पूरे होंगे। नव दंपतियों को संतान के रूप में फल मिलने के योग हैं, जिससे घर परिवार में अपार खुशियाँ का माहौल बना रहेगा। 28-29 मई को आय की अपेक्षा धन का व्यय अधिक होगा। पारिवारिक रिश्तों में चल रहे मनमुटाव में मधुरता आएगी। विपरीत लिंग व्यक्तियों से हुए परिचय से प्रेम संबंध बनने की संभावना है। आपकी राशि से द्वितीय भाव में शनि केतु की युति होने से विरोधी एवं दुश्मनों से आप परेशान रहेंगे। अटका हुआ सरकारी कार्य किसी प्रभावशाली व्यक्ति की मदद से पूरा होगा। 30-31 मई को पुराने रुके हुए अथवा फंसे हुए धन की पुनः प्राप्ति होगी। जो स्टूडेंट्स उच्च शिक्षा के लिए विदेश जाना चाहते हैं उनकी इच्छा पूरी होगी और ये समय अनुकूल रहेगा। मोटे तौर पर यह समय बहुत भाग्यशाली और परिवर्तन का रहेगा। व्यूअर्स, आप में से जिनकी महादशाएँ अच्छी चल रही है, ग्रहों का प्लेसमेंट जन्म कुंडली में अच्छी है, उनको बहुत अच्छा रिजल्ट मिलेगा। और जिनकी महादशाएँ खराब चल रही है, ग्रहों का प्लेसमेंट कुंडली में खराब है, उनको खराब इम्पैक्ट भी देखने को मिलेगा। आइए जानते हैं कैसे वृश्चिक राशि वाले मई 2019 को अपना बेहतरीन बना सकते हैं। आप रविवार के दिन सांड को गुड़ खिलाएँ। आप अपने वजन के अनुरूप ज्वार बाजरा तोलकर कबूतरों को दान करें। प्रत्येक सोमवार को वट वृक्ष की पूजा करें। शनिवार के दिन मछलियों को काले चने खिलाएँ, बहुत लाभ की प्राप्ति होगी। व्यूअर्स, धन्यवाद। एक और वार्ता के साथ अतिशीघ्र आपसे मुलाकात होगी। बाय।